Uh, so good morning everyone and I welcome you all to Saurabh Pandey UPSC YouTube channel के अंदर। If you are preparing for civil service examination इस चैनल से ज़रूर से जुड़ें। सो, आज का टॉपिक देख लेते हैं फिफ्टींथ ऑफ अक्टूबर। पहला topic Nobel prize in economics, दूसरा multilateralism advocacy and technology IPU के बारे में भी डिस्कस करेंगे, पॉलिटी से रिलेटेड ये टॉपिक है। uh, फिर tuberculosis and anti microbial resistant in India science tech है, वॉर एंड एनवायरनमेंट, एनवायरनमेंट का टॉपिक है, national law drafting for gig workers की बात किया जाए, union rights and collective bargaining in India polity topic है, हैबर बॉश प्रोसेस पॉलिटी का सॉरी साइंस का टॉपिक है, river Nile basin agreement IR और ज्योग्राफी का टॉपिक है। तो ये सारे टॉपिक्स हम लोग आज डिस्कस करेंगे। मेंस uh, का क्वेश्चन जो मैं आपको देता हूँ that is that is also there. So social inequality is responsible for economic inequality, examine करना है, बहुत अच्छे से समझ के लिखना है। You have to think first then you have to write it down, ठीक है। तो लिखो, आप जरूर से लिखें। Saurabh Pandey UPSC Telegram channel पर आप अपने आंसर सेंड कर सकते हैं। उसके अलावा आप कोई क्वेरी इस नंबर पर प्लीज़ मैसेज आप कर सकते हैं, कॉल का ऑप्शन नहीं है इसमें। आ, आप मैसेज करें, कोई भी अर्जेंसी कुछ हो तो we will connect with you, but academic query हो ऐसा है, थोड़ा सा ये ध्यान रखना है। और भी कोई अगर चीज़ आपको परेशान कर रही है तो आप रीच कर सकते हैं। Saurabh Pandey UPSC dot com ये वेबसाइट है, इस पर सारे कोर्सेज़ की जानकारी आपको मिल जाएगी। लैपटॉप में क्लासेस करनी है तो ये लॉगिन बटन है, Telegram Channel का लिंक है, ऐप का डाउनलोड का ऑप्शन भी है इसमें, Saurabh Pandey C S C app भी गूगल प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं। कोई क्वेरी है तो ये नंबर पर आप मैसेज कर सकते हैं। current affairs के पीडीएफ भी आपको यहाँ पे अवेलेबल रहेगी। स्टार्ट करते हैं। आ, पहला टॉपिक है ऐसे आ, ये एस मैगलूर जॉनसन एंड रॉबिन्सन, इन्होंने नोबेल प्राइज़ मिला। देखो जितने भी नोबेल प्राइज़ हैं, तो कल जो टॉपिक हम लोग का संडे का भी डिस्कशन हुआ था तो उसमें मैंने सारे नोबेल प्राइज़ का कंटेंट डाल दिया था, ऑल्दो उस पर डिस्कशन हमने पहले कर रखा था, माइक्रो आरएनए और जो भी टॉपिक्स थे, बहुत इंपॉर्टेंट है। आप में से मतलब मैं बताऊं, मैंने आपको कल भी चर्चा इस पर की थी, कमेंट आता सर नोबेल प्राइज़ से क्वेश्चन आते ही नहीं है, आज तक UPSC ने पूछा। तो ये लैक ऑफ जो अवेयरनेस है ना, ये बहुत ज़्यादा अंदर पेनिट्रेट कर गई है और यही एक कारण है इस लैक ऑफ अवेयरनेस की वजह से कि पीटी नहीं निकलता है, प्रीलिम्स में नहीं निकलता, मेंस में नहीं निकलता है। क्योंकि हम अगर हमें ये क्लियर नहीं है कि यार क्वेश्चन कहाँ से फ्रेम होता है, जैसे जब जब पुराने ज़माने के टीचर्स हैं वो कैसे मतलब आ, पेपर को एनालाइज करेंगे, बोले हिस्ट्री के इतने टॉपिक, इकोनॉमी के इतने टॉपिक, ज्योग्राफी में इतने टॉपिक, ये कौन सी बड़ी बात है। आप मेरे को ये बताओ कि अगर किसी ने थोड़ी बहुत तैयारी की तो सबको क्वेश्चन देख के पता चल जाएगा कि ये ज्योग्राफी का टॉपिक है, एनवायरनमेंट का टॉपिक है, इकोनॉमी का टॉपिक है, इसमें हम क्या एक्स्ट्रा कर रहे हैं। पॉइंट ये है कि अब जो एक एनालिसिस होना चाहिए उसमें ये होना चाहिए कि यार ये क्वेश्चन है, ये यहाँ से पूछा है, स्टैटिक किताबों से ये, इस किताब से ये क्वेश्चन आया है, ये क्वेश्चन इस सोर्स से आया है। ये चीज़ क्या है, आपको सोर्सेज डिफाइन करेगी। हर एक सब्जेक्ट का जो स्पेसिफिक सोर्स है वो आपके माइंड में क्लियर होगा और फिर आपको पता चलेगा कि यार UPSC कभी सिलेबस के बाहर नहीं जाती है, हम सिलेबस के बाहर शॉर्टकट पढ़ते रहते हैं। ये बात मैंने बहुत बार कहा भी है बहुत कम लोगों तक हो सकता भी रीच की होगी और धीरे धीरे जो है वो और रीच करेगी। दूसरा चीज़ हमें ये ध्यान में रखना है कि देखो आ, है ना, मैंने फिर कहा कि हो सकता है मेरे जो शब्द हैं वो थोड़ा सा आपको डिफरेंट लगे या हो सकता है कुछ शब्द आपको अच्छे ना लगे, लेकिन हम लोग एज अ टीचर के रूप में जिम्मेदारी है कि बड़ी चीज़ थोड़ा सा अच्छी ना लगे पर बोलना जो है ज़रूरी है। We are not in a profession जहाँ पे हमें कुछ आपको अपीज़ करना है या कुछ इस तरीके से है, बट हमेशा ये चीज़ याद रख हमें रखना है कि आ, मतलब आपको अपनी जो स्ट्रैटेजी है उस स्ट्रैटेजी को डेवलप करना है, पूरा प्लान तरीके से अपनी प्रिपरेशन को डिफाइन करना है। और अगर हम अपनी प्रिपरेशन को डिफाइन कर लें, सोर्सेस को डिफाइन कर लें, तो फिर सारा समय पढ़ने में जाना चाहिए और जहाँ ज़रूरत पड़े वहाँ पे क्लासेस कर लेना चाहिए। ऑनलाइन आजकल सब कुछ अवेलेबल है। अच्छा हिंदू मतलब करंट अफेयर का सोर्सेस आप या तो ऑनलाइन कोर्स के माध्यम से जुड़ जाओ या यूट्यूब के माध्यम से जुड़ जाओ, या है ना, मतलब हर अगर कहीं ज़रूरत पड़ती है तो ऐसे भी दो चार हज़ार के अंदर आपको कोर्सेस अवेलेबल हैं, वहाँ से जहाँ ज़रूरत जो जो कोर्सेस की पड़ी वो आप करो और उसके बाद अपनी सेल्फ स्टडी पर फोकस करो। अगर आपका एक लेवल ऑफ एप्टीट्यूड है इस एग्ज़ाम के लिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इधर उधर बहुत ज़्यादा आपको समय का जो है सदुपयोग जो है, मतलब जो समय है उसको वेस्ट नहीं करना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आप राइट डिसीजन मेकिंग पहले ही कर लेंगे, आपको सोर्सेस क्लियर, हर चीज़ क्लियर है, तो सिर्फ समय पढ़ने में जाएगा और आपको रिजल्ट ज़रूर से ज़रूर मिलेगा, ऐसा मानना है। तो हमेशा ये याद रखें कि आप चाहे ढाई लाख फीस पे करें, तीन लाख फीस करें, फीस से सिलेक्शन नहीं होता है, सिलेक्शन कंटेंट से होता है। तो आप ये जान लो कि क्या आपकी पढ़ाई हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी तक सीमित है कि UPSC का सारा सिलेबस जो है वो आप कवर कर रहे हैं। मैं आपको बता दूं, मेंस के मोर देन 1200 मार्क्स ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जो इन सब्जेक्ट से लेना देना ही नहीं है। आप चाहो तो सिलेबस जाके देख लेना, इस बात को समझना। और आज भी आप अपने जो, अगर आपका दो अटेम्प्ट हो गया, तीन अटेम्प्ट, आप लिख कर देखो, लिस्ट बनाओ कि आप देखो कि, कि आप किन किन एरियाज पे फोकस कर रहे हो, कि वो जो 1200 नंबर है क्या उनमें से आपकी कितनी अच्छी पकड़ है। अगर नहीं है पकड़ तो उसको पकड़ो और उसको पढ़ना सही जगह से शुरू करें, ये बहुत मैटर करता है। हर जगह सोर्सेस अवेलेबल हैं, मेरे द्वारा भी कई आपको सोर्सेस अवेलेबल है, वो लास्ट में मैं चर्चा कर लूँगा। तो वो सोर्सेस अवेलेबल हैं, आप राइट सोर्स पढ़ो, राइट सोर्स पढ़ के राइट कंटेंट आप पढ़ो तो सिलेक्शन क्यों नहीं होगा। क्योंकि मैंने आपको पता नहीं कितनी बार ये न्यूज़पेपर के स्क्रीनशॉट दिखा दिखा के बोल चुका हूँ कि देखो यहाँ से प्रश्न आया है, यहाँ से प्रश्न आया है, बट कोई मानेगा कोई नहीं मानेगा। बट जो मानेगा तो प्लीज़ उस चीज़ को आप फॉलो करो। आपको और मतलब ए, कोई भी चीज़ का शॉर्टकट नहीं है। कुछ किताबें हैं तो किताबें पढ़नी है तो किताबें पढ़नी है, न्यूज़पेपर पढ़ना है या एनालिसिस देखना है तो देखना है, खुद नोट्स बनाना है तो बनाना है। ये मेरा आपको बार बार रिमाइंड मैं कराता रहूँगा प्रीलिम्स तक और आगे भी। चलो यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे एक है, यहाँ पे आप जैसे आप समझो, अब आपको जिनकी अवेयरनेस बहुत ही कम है उनको बता देता हूँ मैं। UPSC नहीं पूछेगा कि देखो बताओ नोबेल प्राइज़ इस साल किसको मिला, ये एसएससी बैंक या कोई एक वन डे एग्जाम में पूछ लिया, स्टेट पीसीएस में पूछ लिया, ठीक वो है। UPSC कहाँ जाएगा, यहाँ मेंस का प्रश्न बना देगा। मैंने भी मेंस का प्रश्न आज बनाया है इसमें कि सोशल इनइक्वालिटी और इनकम इनइक्वालिटी को मैंने लिंक करके एक प्रश्न बनाया, लिख के दिखाओ उसको कैसे आपकी सोच डेवलप होनी चाहिए। अब यहाँ पे विजन होना जरूरी है ना कि यार प्रश्न कैसा बनेगा, ये जानना जरूरी है। उस क्वेश्चन को देख के आपको समझ में ही नहीं आएगा कि यार ये नोबेल प्राइज का प्रश्न है। और जो अनअवेयर्ड स्टूडेंट एस्पिरेंट्स हैं वो लेके बैठे रहेंगे झुंझुना कि यार यहाँ से नोबेल प्राइज से प्रश्न ही नहीं आता है, अरे यहाँ से तो आता ही नहीं है। ठीक है, तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। और जब मैंने फिर कहा कि इसमें मेरे शब्दों को आपको बुरा नहीं लेना चाहिए, काम मेरा ये है कि जो सही चीज़ है वो मैं आपको बोलूँ और उस चीज़ को आप फॉलो करें, आपको जो ठीक लगता है उसको आप ज़रूर से फॉलो करें और आगे बढ़ें। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Nobel prize in economics impact of on wealth inequality की बात करें तो इसके नाम आप याद कर लो, जो UPSC में जनरली नहीं आते फिर भी पता होना चाहिए। Daron Acemoglu, Simon Johnson and James Robinson को नोबेल प्राइज इन इकोनॉमिक्स आपका मिला है। नाम आ, जो नाम पता होना चाहिए, चाहे इसका कुछ भी आप शॉर्टकट बना लो, आपके ऊपर है, क्योंकि UPSC का कोई भरोसा नहीं, मान लो नाम पे ही फोकस कर दे, कुछ स्टेटमेंट बेस्ड आ जाए। अब इन्होंने क्या किया है कि राजनीतिक और इकोनॉमिक सिस्टम पर क्या इम्पैक्ट पड़ा है, खासतौर से जो यूरोपियन कॉलोनाइजर्स थे, जैसे हमारे देश में ब्रिटेन ब्रिटेन वाले आए, अब उन्होंने हमारा वेल्थ का ड्रेन किया, हमारे समाज में किस तरीके से इम्पैक्ट डाला, हमारे पूरा इकोसिस इकोनॉमिक इकोसिस्टम को किस तरीके से अफेक्ट किया, बहुत ही बुरी हालत कर दी। आप ये मानो कि मुग़ल काल में जो हमारी आ, हाँ, मतलब आप कह सकते हो या आप कह सकते हो जब इवन जब इस्लामिक इन्वेजन हुआ उससे पहले भी आप अगर हम अपनी हिस्ट्री देखते हैं तो वहाँ पे भी जो एक्सपोर्ट और इकोनॉमिक हमारा जो इकोसिस्टम था, मतलब ये कहानी सारे डेवलपिंग देशों की ऑलमोस्ट है, या जो भी देश देशों में मान लो जहाँ भी इन्वेजन हुआ है तो इंडिया का जो जीडीपी कंट्रीब्यूशन था या जीडीपी था, एक्सपोर्ट था, वो बेटर था। इवन जब आप कह सकते हो कि जब इस्लामिक इन्वेजन हुआ, फिर मुग़ल काल आया, उस टाइम पे भी अगर आप देखोगे तो जीडीपी बेटर थी। मुस्लिम जब ये आपके ब्रिटेन मतलब जो मुग़ल काल के बाद जब आपका लाइक बाद में जो ट्रांजिशन हुआ, फिर ब्रिटिशर्स धीरे धीरे आए, इनके दौरान अगर आप अपनी जीडीपी एक्सपोर्ट को देखेंगे तो उसकी स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, बहुत ही पुअर है। लिटरेसी देख लें, एक्सपोर्ट दे, तो ये एक इम्पैक्ट है। ऑल्दो माहौल उन्होंने पूरे हिस्ट्री किताब के माध्यम से काफ़ी बनाने की कोशिश की कि हमने ट्रेन प्रोवाइड किया और ये सब चीज़ें हैं, बट आप देख सकते हो सर सामाजिक प्रॉस्पेरिटी जो अचीव हुई है वो इतनी अच्छी नहीं है वहाँ पे देखा जाए, है ना, क्योंकि वो कॉलोनाइज़र, उनका इंटरेस्ट क्या है, आप हाँ उस उनके लिए तो आ, मतलब जैसे एक मच्छर होता है ना, मच्छर जैसे आपके अगर शरीर में बैठेगा तो उसको ब्लड ही सक करना, जैसा उसका पेट भरेगा उड़ के चला जाएगा। कॉलोनाइजर कुछ इसी तरीके से है, मच्छर टाइप है। दूसरा देश जो है, दूसरे देशों का रिसोर्स उनके लिए ब्लड है, उसको सक करेंगे और जब उनका पेट भर जाएगा चले जाएंगे। अब फिर वो कहेंगे कि देखो हमने जो सक किया वहाँ से जो है एक छोटा सा छेद बना, फिर उससे जो है उससे बहुत सारे हवाएं आने लग गई और कुछ भी कहानी गढ़ देंगे, मतलब है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो नोबेल कमेटी ने इम्पोर्टेंस ऑफ मतलब जो इनकम डिस्पैरिटी है देशों के बीच में उसको कैसे मतलब दूर किया जाए, इस पर हाईलाइट किया। जो रिसर्चर्स हैं या नोबेल प्राइज़ मिला वो इस पर उन्होंने चर्चा भी की है की है। फिर उसके बाद क्या है कि इस पर डिटेल आर्टिकल आएगा तब भी हम डिस्कस करेंगे कि जो पॉलिटिकल और इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशंस हैं, how differences in political economic, इसकी वजह से देशों के अंदर जो प्रॉस्पेरिटी है, है ना, जो प्रॉस्पेरिटी होती है तो वो किस तरीके से वेरी आपकी कर रही है, इसमें कुछ इन्होंने केस स्टडी भी डिफ, डिफाइन की है। तो यहाँ पे हाईलाइट किया गया कि जो जो इंस्टीट्यूशनल डिफरेंस है वो भी एक बड़ा फैक्टर है और एक जो कि आर्थिक डिस्पैरिटी को डिफाइन करता है यूएस और मैक्सिको का। बहुत ज़रूरी है जो इंस्टीट्यूशंस होती हैं किसी भी देश के जो कंट्री है उसके उसके ग्रोथ के लिए, उसके इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए या सामाजिक ग्रोथ के लिए बहुत मैटर करती हैं। और यहाँ पे ये भी हाईलाइट किया गया है कि जो डेमोक्रेसी है, जहाँ पे जो फास्टर इकोनॉमिक ग्रोथ है, अगर डेमोक्रेसीज की बात करें नॉन डेमोक्रेटिक रिजीम से अगर कंपेयर किया जाए, क्योंकि देखो नॉन डेमोक्रेटिक रिजीम में देखो स्टेबिलिटी नहीं होता। अगर जब तक लीडर स्ट्रांग होगा तब तक थोड़ा बहुत वो दबा के रखेगा लोगों को, बट जहाँ पे ही लीडर वीक हुआ फिर कोई आके कू करेगा, फिर उनके आपस में लड़ते भिड़ते रहेंगे। बहुत ही रेयर नॉन डेमोक्रेटिक रिजीम है जो कि जहाँ पे इकोनॉमिक आपका ग्रोथ करे, ग्रोथ आपका बढ़िया हो, ये है। तो डेमोक्रेसी का ही बेनिफिट है। डेमोक्रेसी में तो खास बात ये भी है कि आपको पता है कि यार इंस्टीट्यूशन है, हर एक इंडिविजुअल एक अगर एक सिस्टम से मूव करता है तो वो भी पावर पोजीशन तक रीच कर सकता है। ये बेस्ट पार्ट है डेमोक्रेसी का, और ये एक लोगों की एस्पिरेशन को उजागर करता है, उसको लगता है मेरा सिस्टम है, तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट आपका बनता है। तो यहाँ पे जैसे यूरोपियन कॉलोनाइजर का impact political system, economic system पर क्या है और ये कैसे सामाजिक प्रॉस्पेरिटी, वेल्थ इनइक्वालिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल है। डेमोक्रेसी में इकोनॉमिक ग्रोथ फास्टर होती है, नॉन डेमोक्रेटिक रिजीम में स्लोअर इकोनॉमिक ग्रोथ होती है। फिर मैं बता देता हूँ, इसमें प्रीलिम्स का प्रश्न बन सकता है, नोबेल प्राइज से रिलेटेड कोई शब्द बिना मेंशन हुए, ये जो स्टेटमेंट्स हमने डिस्कस किए हैं इन स्टेटमेंट्स पर वो लाइन लिख सकते हैं और पूछ सकता है आइडेंटिफाई द करेक्ट स्टेटमेंट. दूसरा मेंस में प्रश्न बन सकता है कि डेमोक्रेसीज कैसे हेल्प कर सकते हैं, फैसिलिटेट कर सकते हैं फास्टर इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए, इस टाइप से है। और वर्ल्ड हिस्ट्री का इसमें प्रश्न आपके लिए बन सकता है कि ब्रिटेन ब्रिटिशर्स जब आए तो इससे कैसे भारत का इकोनॉमिक या पॉलिटिकल सिस्टम अफेक्ट हुआ, ऐसे प्रश्न बनते हैं। और आपको नहीं, मतलब जिनको अवेयरनेस है कि यार ये थीम बन सकती है वो अपना तैयार कर लें। आ, बस ये नहीं सोच के रखना है कि यार नोबेल प्राइज़ किसको मिला, वहाँ से प्रश्न सिर्फ आएगा।
और नेक्स्ट देखते हैं ऑनरेबल स्पीकर जो है उन्होंने regulatory framework for technology like AI, इस पर प्रश्न आया, इस पर इथिक्स में प्रश्न आया, बहुत बार हमने डिस्कस भी किया है। इथिक्स का आप देखोगे तो इथिक्स में प्रश्न इस बार जो है पूछा गया था और उस पर डिस्कशन भी हम लोग का हुआ था, इफ यू ऑल रिमेंबर। तो ये आ, आ, इसमें अभी यहाँ पे अभी देखो, पहले मैं बता देता हूँ, ये इन्होंने बहुत सारी बातें बोली हैं इंटर पार्लियामेंट पार्लियामेंट्री यूनियन के अंदर। ये अलग अलग जो नेशनल पार्लियामेंट्स हैं उनका एक ऑर्गेनाइजेशन है। इसमें किस तरीके से डेमोक्रेटिक गवर्नेंस, कोऑपरेशन और पीस लेकर आया जाए, लगभग 179 इसमें नेशनल हैं जहाँ पे पार्लियामेंट है तो वो सारे देश इसका हिस्सा। 1889 में इसका स्टैब्लिशमेंट हुआ था, इसका हेडक्वार्टर जिनीवा के अंदर है और इस ये जो ऑर्गेनाइजेशन इसमें बहुत सारे कॉन्फ्रेंस और डायलॉग्स और ये सारी चीज़ें हैं। तो जो भी डेमोक्रेटिक डेवलपमेंट्स हो रहे हैं तो उसको उससे रिलेटेड अच्छी चीज़ों को शेयर करना, अलग अलग जो स्पीकर्स है वो बोलते हैं। तो हमारे जो हमारे भी, भी जो ऑनरेबल स्पीकर हैं उन्होंने कुछ बातें बोली हैं। तो मल्टीलैटरलिज्म एडवोकेसी की बात आपकी जो है की गई है। मल्टीलैटरलिज्म जैसे क्या होता है कि देखो ये लाइन हमेशा याद रखनी, इसको थोड़ा सोच के आप सोच के थोड़ा लिख खुद भी सकते हैं। मल्टीलैटरल शब्द जब हम बात करते हैं ना, देखो एक होता है बाईलैटरल, दो के बीच में, जैसे भारत और एक देश, ये आपका बाईलैटरल हो गया। भारत और भारत कई सारे संगठन जैसे एससीओ है, सार्क है, ब्रिक्स है, ये मल्टीलैटरल, यूनाइटेड नेशन है, ये मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशंस है। इस पर बिलीफ, ऐसे इंस्टीट्यूशन पे बिलीफ, बिलीफ कैसे होगा जब आप डेमोक्रेटिक सिस्टम का हिस्सा हैं, तो फिर इस पर बिलीफ होकर और कोऑपरेट कोऑर्डिनेट करके हम एक इंटरनेशनल गवर्नेंस का हिस्सा बन के चीज़ों को रन करते हैं। ये बेसिकली मल्टीलैटरलिज्म जरूरी है। तो मल्टीलैटरलिज्म बहुत मैटर करता है है। आप कमेंट सेक्शन में बताओ मल्टीलैटरलिज्म मल्टीलैटरलिज्म के तीन चार बेनिफिट्स जरूर से आप कमेंट सेक्शन में बताएं। और थीम क्या इस बार की रही, harnessing science and technology and innovation for a more peaceful sustainable future, ये थीम है आपकी। अब इस थीम पर भी थोड़ा आप सोचो, जैसे अगर ये थीम है ना, मान लो मेंस का प्रश्न बना दिया इसमें। अभी मैं आपको बताऊंगा जी ट्वेंटी का एक डॉक्यूमेंट मैंने शेयर किया हुआ था, उससे कई प्रश्न इन्होंने बनाए हुए हैं और मैंने बार बार हाईलाइट किया था कि यार जी ट्वेंटी का डॉक्यूमेंट जरूर से ध्यान रखना है। तो कॉन्फ्रेंस ने फोकस किया harnessing science technology and innovation for a more peaceful and sustainable future. तो साइंस और टेक्नोलॉजी, ठीक है, उसको किस किस तरीके से like science and technology innovation for for a more peaceful and sustainable future के लिए किस तरीके से इंपॉर्टेंस है, इस पर आप सोच के कोई चाहे निबंध लिखने की कोशिश करो या कुछ एक दो पेज आप लोग ज़रूर से जो है लिखो। फिर डेटा प्राइवेसी प्रोटेक्शन पर भी हाईलाइट किया गया है। आजकल डेटा, जैसे डेटा प्रोटेक्शन लॉ से रिलेटेड मेंस में प्रश्न आपका आया था, तो लाइक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करें तो उसको हम रिस्पॉन्सिबल यूज़ ऑफ कैसे कर सकते हैं। अब लोगों के हाथ में पावर आ गया, लोगों के हाथ में ये चीज़ आ गई कि यार किसी की भी आवाज़ निकाल सकते हैं, किसी का भी वीडियो ऑडियो बना सकते हैं और एआई सिस्टम से बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। उसको रिस्पॉन्सिबली कैसे हम करें और एआई सिस्टम को कैसे ट्रस्टवर्दी रख के ध्यान में रखना है, डेटा प्रोटेक्शन पर फोकस कैसे कर सकते हैं, इस पर फोकस करने की बात जो है वो हाईलाइट किया गया है। फिर फर्दर उन्होंने कई सारे जो लाइक टेक्नोलॉजिकल कन्वर्जेंस की बात की गई, थीम बहुत इंपॉर्टेंट है, one sun one world one grid, O S O W O G initiative है। तो यहाँ पे जो हम सोलर एनर्जी है उसको हार्नेस करने का प्रयास कर रहे हैं। अलग अलग जो देश हैं वो साथ में आके, खासतौर से जो ट्रॉपिकल कंट्रीज़ हैं जहाँ सूरज की रोशनी काफ़ी अधिक रहती है, तो वो कैसे हार्नेस कर सकते हैं और सोलर एनर्जी का हार्नेस करके हम अपनी एनर्जी नीड को कैसा पूरा कर सकते हैं। तो ये पॉइंट्स थोड़े से ध्यान में रखना। ये माइंड मैप है, यहाँ से आप फटाफट अपना रिवाइज कर लेना। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे रिसर्चर्स जो हैं टीबी बैक्टीरिया पे इन्वेट स्टडी के तो साइंस टेक का टॉपिक है। तो ट्यूबरकुलोसिस, अब इस पर मैंने बहुत बार चर्चा की है, टीबी क्या होती है, टीबी किसकी वजह से होती है, एंड एंटी माइक्रो जो आपका माइक्रोबियल रेजिस्टेंस टीबी क्या होती है, तो ये हमने already we have already discussed about it. तो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस ये है कि जैसे आप ये मानकर चलो कि जो बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया के अंदर जो दवा दी जाती है टीबी को खात्मा खात्मा करने के लिए, तो टीबी के बैक्टीरिया पे कोई असर उस चीज़ का नहीं पड़ता है। तो वो क्या है, रेजिस्टेंस डेवलप कर लेता है, उसके प्रति क्या है, रेजिस्टेंस डेवलप कर लेता है। फिर आपको नई दवाइयाँ बनी बनानी पड़ती है। तो साइंटिस्ट लगातार इस पर स्टडी कर रहे हैं कि ये ये जो आपकी, आप कह सकते हो कि माइक्रोबियम माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस है, ख़ास तौर से ये आ, किस तरीके से सस्टेन कर रहा है, है किस तरीके से, ऐसी कौन सी प्रोटीन है जिसके माध्यम से जैसे हमारे हमारे शरीर के अंदर जो भी इम्यून सिस्टम है उसको सरपास करके और फिर हमारे शरीर के अंदर वो रहता है और हमें इन्फेक्ट करता है, ऐसा क्या है। और इसको स्टडी अगर किया जाए तो इससे जानकारी मिल पाएगी कि हाँ, इस दवा को बना के और इसके जो सर्वाइवल, जो इसके टैक्टिक्स हैं या सर्वाइवल जो ये चीज़ें हैं, इसको खात्मा इसका किया जाए। तो यहाँ पे एमटीबी जो है ये ह्यूमंस के साथ को इवॉल्व किया, जो ये बैक्टीरिया की अगर बात किया जाए सेवेंटी थाउजेंड ईयर से अगर देखा जाए, फिर इससे क्या है कि धीरे धीरे क्या है, क्योंकि इसने साथ में को इवॉल्व किया है सेवेंटी थाउजेंड ईयर से, तो ये धीरे धीरे शरीर के इम्यून सिस्टम से ये एडजस्ट करने लगा। टीबी का बैक्टीरिया आप मानकर चलो सभी के शरीर में ऑलमोस्ट होता है, बट वो आ, कई बार एक्टिवेट होगा तब जब आपका इम्यून सिस्टम वीक हो जाएगा। ऐसे हमारे शरीर का इम्यून सिस्टम एक, एक होता है जिसे बोलते हैं माइक्रोफैज। माइक्रोफैज क्या होता है, ये फाइगोसाइटोसिस एक चीज़ होती है जो ये फॉलो करता है। मतलब क्या होता है कि आप ये मानकर चलो कि जैसे ये ऐसा बड़ा सा मुंह खोलता है, जैसे कोई भी बैक्टीरिया जाएगा और इसके अंदर समा जाएगा और उसको वो ट्रैप करके खात्मा कर देता है। इस टाइप से मतलब कोई भी अगर हमारे शरीर को नुकसान करेगा तो ये first line of immune defence के अंदर इसको कंसीडर किया जाता है। तो माइक्रोफाइज जो है ये आपका design to engulf and destroy invading, जो भी इन्वेडिंग आपका माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं या उनका ये खात्मा करता है। तो इम्यून रिस्पॉन्स बेसिकली जो हमारा इम्यून रिस्पॉन्स है इसमें ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस होता है। तो यहाँ पे क्या होता है, मतलब आप ये मानकर चलो कि जैसा हमारा शरीर है और उसका इम्यून रिस्पॉन्स है, एक उसमें मैक्रोफेज हो गया, अब ये किस तरीके से उस बैक्टीरिया को खात्मा करेगा, तो ये ऐसा करेगा कि जो भी डीएनए, आरएनए और प्रोटीन है माइक्रोब्स का, उसको वो, वो आ, उसका वो उसको ऐसा लाइक ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस के माध्यम से, या आप कह सकते हो कि जो भी उसको रिक्वायर्ड चीज़ है जिसकी वजह से माइक्रोब्स का डीएनए आरएनए प्रोटीन काम कर रहा है वो उसको डैमेज कर देगा और इससे वो पूरा का पूरा का पूरा माइक्रो ऑर्गेनिजम्स फंक्शन नहीं करेगा और वो हमारे शरीर को फिर नुकसान नहीं पहुंचा सकता। तो एक तरीका ये होता है, इसे ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस कहा जाता है, मतलब ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस के माध्यम से ये आपका किया जाता है। फिर आपका एक होता है न्यूट्रिएंट स्टार्वेशन। सो माइक्रोफेज जो है ये स्ट्रेटजी अपनाता है जिसके माध्यम से जो एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स हैं माइक्रोब्स का, जो माइक्रोफेज है ये स्ट्रेटजीज को यूज़ करता है जिसके माध्यम से जैसे जो भी, जैसे मान लो कोई भी है, अगर उसको जो खाने को चाहिए अगर उसको मिले ही ना, एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स जो चाहिए वो उसको मिले ही ना, तो उस स्थिति में जो न्यूट्रिएंट्स की कमी से उसका जो खात्मा है वो हो जाएगा। तो इंडिया जो है ख़ास तौर से अपने टीबी मैनेजमेंट एफर्ट्स के माध्यम से कैसे एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस को दूर करे इस पर प्रयास किया जा रहा है। नई दवाइयाँ, इफेक्टिव दवाइयाँ कैसे बनाई जाएँ, इस पर प्रयास आपका किया जा रहा है। अब यहाँ पे क्या है कि जो ये एमटीबी है, जो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस है, ये जो बैक्टीरिया है ये आ, एक प्रोटेक्ट अपने आप को कर पाता है, एक आप कह सकते हो क्लस्टर टाइप होता है, जैसे ट्यूबर्स ट्यूबरक्लिस या ट्यूबरसलिस शब्द इसके लिए इस्तेमाल होता है। तो आपको याद रखना है कि ट्यूबर्स ट्यूबरसलिस जो है इसका मतलब क्या होता है। इसके माध्यम से ही जो आपका बैक्टीरिया होगा वो अपने आप को, ये खासतौर से माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस है, वो अपने आप को बचा पाता है, एक प्रकार का प्रोटेक्शन गियर इसके लिए कंसिडर किया जाता है। तो ये क्या है, इसके ये जो ट्यूबर ट्यूबरसलिस है इसमें लिपिड्स होते हैं जो कि बैक्टीरिया को के लिए कवच का काम करते हैं। फिर यहाँ पे ये जो एमटीबी है मेनली लंग्स को अफेक्ट करता है एंड ये धीरे धीरे फिर दूसरे शरीर के हिस्से तक रीच कर सकता है। एमटीबी ये डॉर्मेंट स्टेज अचीव कर सकता है, मतलब कि इस ये कुछ समय तक जब तक वेट करेगा कि यार शरीर का इम्यून सिस्टम वीक ना पड़ जाए तब तक एकदम डॉर्मेंट, एकदम कुछ नहीं करेगा, एकदम शरीर में मौजूद रहेगा, लेकिन इसके बावजूद भी ये मौजूद रहते हुए भी कोई एक्टिविटी नहीं करेगा। जैसे ही वेट करेगा कि इम्यून सिस्टम आपका वीक पड़ा, तुरंत एक्टिव करके इन्फेक्शन शुरू कर देगा। तो इस टाइप से आपका प्रयास किया जाता है। तो धीरे धीरे ये स्प्रेड हो जाता है। अगर उस बीच में इसको मान लो कोई बीमारी होती है, एंटीबायोटिक्स और कोई दवा इसे दी जाती है, तो धीरे धीरे ये अपना रेजिस्टेंस भी डेवलप हो रहा है। तो हम रिसर्च कर रहे हैं कि क्या तरीका है, क्या तरीका है जिसकी वजह से ये अपने आप को सर्वाइव कर पाता है और उसको समझते हुए और फिर हम नए टैक्टिक्स का डेवलप कर रहे हैं। तो इस, इसमें आपको खास तौर से ट्यूबर सेल्स जो टर्म है ये आपको थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं वॉर एंड एनवायरनमेंट का एक टॉपिक देख लेते हैं। ये अगर आप देखोगे ये एक टॉपिक आपका फ्रेम होता है। इस पर देखो मैंने क्या टॉपिक निकाला है वो आप देखना भी आगे। एक हॉर्स स्पीसीज है उस पर चर्चा की गई है, प्रश्न वहाँ निकल कर आ सकता है। हो सकता है ये ना पूछे कि वॉर का इम्पैक्ट बायोडाइवर्सिटी पर क्या पड़ता है, तो आप सोच सकते हो चाहो तो, लेकिन इस पर एक हॉर्स के बारे में चर्चा की वो हमको जानना चाहिए, वो मैं आपसे डिस्कस करूँगा अभी। तो यहाँ पे देखो वॉर से क्या होगा, फॉरेस्ट डिस्ट्रक्शन होगा, एक्सप्लोजन हो रहा है, बहुत सारे शेल्स इधर उधर फायर किए जा रहे हैं, पेड़ कटेंगे, पेड़ काटे जाएंगे, डिस्ट्रक्शन होगा। आप इमेजिन करो ना वॉर की जो स्थिति है वहाँ पे इंसान के अलावा हथियार में मौजूद जो इंसान उसके अलावा तो कौन ही बचेगा, कुछ नहीं बचेगा। तो ये है ड्रोन्स के माध्यम से जंगल लगा दिया जाता है, जंगल में आग लगा दी जाती है, क्योंकि उस जंगल के माध्यम से बहुत सारे जो मान लो सामने वाले आके छुप छुप के आ रहे हैं तो आग ही लगा दिए, तो आग लगा देंगे तो फिर it's very difficult to survive, ये भी है। तो एंडेंजर्ड स्पीसीज इम्पैक्ट बहुत सारी आपकी, जिसमें इसमें स्पेसिफिकली इस हॉर्स की चर्चा की गई है, दैट इज़ परजवालस्की हॉर्स। तो ये चर्नोबिल नेचर नेचुरल रिजर्व्स में ये आपके प्रेजेंट है, तो ये भी काफ़ी इसकी स्पीसीज भी अफेक्ट हुई है। अभी हॉर्स को थोड़ी तो पता है कि यार रशिया यूक्रेन वाले लड़ रहे हैं तो वो जाके बंकर में छुप जाए, वो तो अपना घूम फिर रहा है, उसको इतना क्या समझ, वो जियो पॉलिटिक्स के यूट्यूब के वीडियो तो देखता नहीं है। तो इसके बाद एनवायरमेंटल हैजार्ड्स की बात करें तो ये भी काफ़ी अधिक है, क्योंकि आग लगेगी, फॉरेस्ट डैमेज होंगे, लॉन्ग टर्म एनवायरनमेंट भी अफेक्ट आपका होगा, आग लगेगी, एयर पोल्यूशन होगा, उसके बाद सॉइल में जैसे मान लो आग लग रही है तो बहुत सा बहुत हाई टेम्परेचर से जो सॉइल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है दे विल डाई, कई सारी दूसरी जो चीज़ें हैं सॉइल के अंदर ऐड ऑन होती जाएंगी, इससे सॉइल का कंटामिनेशन भी देखने को मिलेगा। उसके बाद कई इलीगल लॉगिंग भी प्रैक्टिसेस होंगे, क्योंकि किसी को क्या पता जंगल की कटाई हो रही है, लकड़ियाँ जो हैं वो काट के लिए ले जाएंगे, अपने लिए यूज़ करेंगे। एंड ये फिर ये सारी चीज़ें मान लो युद्ध ख़त्म भी होता है तो फिर दोबारा से रीजनरेट होने में वो पूरे फॉरेस्ट एरिया को बहुत साल, सौ सौ साल, सत्तर सौ साल लग जाते हैं। अब तब तक देखो लोग देखेंगे यार खाली एरिया, तब तक वहाँ बिल्डिंग बना देंगे, तो वो भी है कि वो क्योंकि रीजनरेट होने के लिए भी खुद से ही वे मतलब उसको थोड़ा छोड़ना पड़ेगा, कुछ प्लांटेशन करना पड़ेगा, केयर करना पड़ेगा, तभी जो है दोबारा से फॉरेस्ट रिकवर होगा। बट ऐसा तो पॉसिबल बहुत मुश्किल होता है। अब यहाँ पे जो टॉपिक दूसरा निकल कर आता है वो ये है, ठीक है, ये हॉर्स है जो आप फोटो देख सकते हो, ये बहुत ही देखो बहुत सुंदर सा हॉर्स है, है ना, कितना सुंदर हॉर्स है। तो यहाँ पे आप देखो ये एंडेंजर्ड स्पीसीज कंसीडर होती है, ये जनरली मंगोलिया और कजाकिस्तान के अंदर है, और यहाँ पे बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन मैटर भी करता है। अब इसके लेग्स शॉर्ट्स होते हैं, डार्क स्ट्राइप्स होती है, बाकी आप इमेज देख ही लो। और सेंट्रल स्टेपी, एशियन स्टेपी, अब वेजिटेशन भी थोड़ा इस एरिया का याद रखना। जीसी लियोंग का जो लेक्चर है उसमें मैंने पढ़ा रखा है कि ये जो रीजन है यूक्रेन और यहाँ पे स्टेपीज टाइप ऑफ वेजिटेशन है। कमेंट सेक्शन में आप ये बताओ कि स्टेपीज और सवाना टाइप वेजिटेशन में आ, क्या बेसिक डिफरेंस है, और साउथ अमेरिका के अंदर जो पैम्पस है, कंपोज है, मोटोग्रासो है, इन तीनों में अंतर बताओ, ठीक है। कमेंट सेक्शन में आप जो, अगर आपकी ज्योग्राफी की क्लैरिटी है, अगर आपने जीसी लियोंग जो है अच्छे से पढ़ी, अगर नहीं पढ़ी है तो आपका जो बुक सीरीज़ है जो मैंने बुक कवर कर रहा हूँ, दिसंबर तक सारी बुक कवर कर लूँगा, तो उस पर आप अपने जो जीसी लियोंग के सात लेक्चर्स हैं उसको आप लोग गो थ्रू हो सकते हैं, तो उसमें मैंने सारा एक्सप्लेन किया हुआ है। ये बेसिक ज्योग्राफी आपको अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। Let's move to the next topic. Gig worker के कंटेक्स्ट में देखो एक नेशनल लॉ फ्रेम करने की बात की जा रही है, तो जब वो फ्रेम होगा तब का तब डिस्कस करेंगे। गिग वर्कर्स कौन होते हैं, जैसे मान लो स्विगी और आजकल ब्लिंकिट वाले जो आते हैं या है ना, तो ये सब गिग वर्कर्स के रूप में ही कंसिडर किए जाते हैं। तो यहाँ पे गिग वर्कर्स पे नेशनल लॉ की की बात की जा रही है, खासतौर से सोशल सिक्योरिटी की बात की जा रही है। तो Union Ministry of Labour and Employment इसमें नेशनल लॉ वर्किंग ऑन नेशनल लॉ, जिसके माध्यम से जो गिग वर्कर्स हैं उनको सामाजिक सुरक्षा जो स्कीम्स हैं उसे इंटीग्रेट किया जाए और हेल्थ इंश्योरेंस और रिटायरमेंट सेविंग्स जो हैं या बेनिफिट्स प्रोवाइड किया जाए। उसके बाद रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन की भी बात की गई, तो लगभग इसमें 102% जो उनका रेवेन्यू है वो सामाजिक सुरक्षा के लिए दिया जाए। जैसे मान लो कोई कंपनी कमा रही है तो उसमें सर्टेन अमाउंट सामाजिक सुरक्षा के लिए दिया, क्योंकि देखो उनकी के माध्यम से उनकी कमाई हो रही है, तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। फिर उसके बाद ये भी हाईलाइट किया गया है कि जो डेफिनेशन है गिग और माइग्रेंट वर्कर्स को, उसको भी डिफाइन किया जा रहा है, जिससे कि आज के समय में देखो जो करंट एम्प्लॉयमेंट तरीके हैं उसमें उसको उस डेफिनेशन में इंक्लूड किया जा सके। क्योंकि आजकल जैसे प्लेटफॉर्म में ही कोई काम कर रहा है, अभी हम लोग ही कर रहे हैं, मान लो सपोज वी आर रनिंग है ना, तो हम लोग भी घर पे अपना जो भी एक लैपटॉप और इसके माध्यम से पढ़ाना और ये है, मान लो हमारे साथ कोई एसोसिएटेड है वो काम कर रहा है, बड़ी कंपनी में यही चीज़ थोड़ा बड़े लेवल पे होती है, तो जो बड़े लेवल पे होती है तो उसमें कैसे वर्कर्स को इंक्लूड करना, उनके इंटरेस्ट को कैसे ध्यान में रखना, ये सब चीज़ें मैटर आपकी करती है। वर्कर राइट्स प्रोटेक्शन की बात अगर की गई है तो ये भी है इसके जैसे वेलफेयर बोर्ड का गठन करना और रजिस्ट्रेशन करना गिग वर्कर्स का, उसके बाद अगर कोई इशू आता है तो डिस्प्यूट रिजोल्यूशन मैकेनिज्म लेकर आना। फिर ई श्रम पोर्टल रजिस्ट्रेशन की बात की गई है तो ले, लेबर मिनिस्ट्री ई श्रम पोर्टल है ना, तो गिग वर्कर्स जो है अपने आप को रजिस्टर करें लेबर मिनिस्ट्री ई श्रम पोर्टल के, जिससे कि वो बेनिफिट्स लाइफ और एक्सीडेंटल इंश्योरेंस के बेनिफिट्स को वो जो है ले सकते हैं। सोशल सिक्योरिटी कोड 2020 ये भी गिग वर्कर्स को formal sector informal sector workers के रूप में क्लासीफाई करते हैं। देखो फॉर्मल इनफॉर्मल, जैसे मान लो कोई आईटी कंपनी में काम करता है, रूल्स रेगुलेशन उसके माध्यम से चीज़ें रन हो रही है, तो वो for formal sector informal sector सा हो जाएगा। मान लो कंस्ट्रक्शन साइट है, मतलब प्रॉपर आप जॉब कर रहे हो, आपका प्रॉपर रजिस्ट्रेशन नहीं है, तो वो आपका एक प्रकार से जो इन इनफॉर्मल सेक्टर कंसिडर आपका किया जा सकता है। तो इस पर पूरा ऊपर डिफाइन करना कि एम्प्लॉयमेंट और गिग वर्कर्स या एम्प्लॉय एम्प्लॉयर का रिलेशन क्या है, गिग वर्कर का किस तरीके से रिलेशन है, उन्हें प्रॉपर लीगल प्रोटेक्शन करना, लेबर कोड में जो है उस पर उस पर इंटीग्रेट करना। ये जैसे इस साल शायद लेबर कोड में प्रश्न था जो कि पहले हम डिस्कस कर चुके हैं उसके ऊपर, तो ये है। तो भारत सरकार इस पर नेशनल लॉ लेकर आ रही है, तो इस पर जब और डिटेल्ड आएगा तो हम डिस्कस करेंगे। Social security of gig workers in India की बात करें तो इसमें health insurance, retirement saving, aggregator जो कंट्रीब्यूशन है, अगर है ना, अगर सौ रुपये कमाते एक दो रुपये उन्हें उस पर कंट्रीब्यूट करना चाहिए। मतलब यहाँ पे सौ रुपये कमाने का मतलब बहुत ज़्यादा कमाते हैं, सौ तो बहुत ही कम है, मतलब इन द सेंस कि करोड़ उसमें पैसा आपका होता है तो उसमें कुछ परसेंटेज इनके लिए होना चाहिए। तो फोकस क्या है, जैसे मैंने आपको बताया है कि वेलफेयर बोर्ड का गठन करना, रजिस्ट्रेशन गिग वर्कर्स के लिए, ट्रांसपेरेंट ऑटोमेटिक सिस्टम हो, खुद रजिस्टर कर सकें, और डिस्प्यूट रेजोल्यूशन मैकेनिज्म होना चाहिए। फिर लेबर कोड 2019-20 की बात करें तो बहुत सारे जो सेंट्रल लॉज हैं 29 के उनको मर्ज भी किया गया, wage, social security, industrial relation, occupational safety and health, ये जो आपके डिफरेंट डिफरेंट लॉज हैं, इनको इनको एक तरीके से इनको लिंक ट्वेंटी नाइन सेंट्रल लॉ को इन चार कैटेगरी में करके लेबर कोड आपका बनाया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ये माइंड मैप है, बाकी चीज़ें आप यहाँ से देख लेना। नेक्स्ट देखते हैं Samsung workers right to unionise. अब यहाँ पे एक टॉपिक निकल कर आता, पॉलिटी का एक टॉपिक आपका आएगा, that is union rights. Unions होते हैं ना जो ट्रेड यूनियंस टाइप होते हैं, उनकी बात की गई है, और कलेक्टिव बार्गेनिंग इन इंडिया। तो ये टॉपिक एक पॉलिटी का महत्वपूर्ण टॉपिक आपका बनता है और यहीं से निकल कर आता है। तो मैं सैमसंग के इशूज़ को I am not discussing, इस पर हम लोग पहले मैं आपको बता दूं, जैसे कोई ऑर्गेनाइजेशन होती है ना तो उसमें यूनियन बनाने का है, तो यूनियन आपका ट्रेड यूनियन एक्ट है आपके पास, ट्रेड यूनियन एक्ट 1926 आपके ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है, फिर लेबर कोड में इसको चेंज किया गया है। तो यहाँ पे आप देखोगे तो सर्टेन यूनियन राइट्स होते हैं, ट्रेड यूनियन, जैसे आपने पहले के टाइम पे मूवी देखी होगी तो uh, जो वर्कर्स होते हैं उनका एक यूनियन होता है, फिर उनका एक एक लीडर होता है, इस टाइप से। तो यहाँ पे कलेक्टिव बार्गेनिंग का एक शब्द है। कलेक्टिव बार्गेनिंग का मतलब क्या होता है, जैसे जो एम्प्लॉयज़ हैं वो काफ़ी सारे इकट्ठा होकर और फिर अपनी बात रखते हैं और उस चीज़ को मनवाते हैं, तो ये कलेक्टिव बार्गेनिंग होगी। अभी अकेले बोलेगा तो कोई मानने वाला, एम्प्लॉयमेंट एम्प्लॉयर तो मानेगा नहीं। सुप्रीम कोर्ट की जो रूलिंग है उसमें कहा गया है कि अगर कोई यूनियन का फॉर्मेशन करता है तो ये फंडामेंटल राइट्स है under article 19 sub clause 19(1) C में 1989 में और सुप्रीम कोर्ट ने कहा, और उसमें यह भी कहा गया कि इसमें आपका रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस हैं, कुछ चीज़ें हैं ना, जैसे पब्लिक ऑर्डर, मोरालिटी और नेशनल integrity, ये ध्यान में रखना है। यूनियन का फॉर्मेशन और जो भी उनके राइट्स हैं उसमें ये कुछ रीजनेबल जो रिस्ट्रिक्शंस हैं वो भी हैं। अब ऐसा नहीं कि मान लो यूनियन फॉर्म कर लिया और उसमें आप पब्लिक ऑर्डर या मोरालिटी या नेशनल इंटीग्रेशन को अफेक्ट कर रहे हैं। ये ट्रेड यूनियन का रजिस्ट्रेशन की बात करें तो वो रजिस्टर कर सकते हैं 1926 के एक्ट के तहत। इसमें जो सिविल और क्रिमिनल एक्शन है, मतलब अगर they are part of trade union तो बहुत सारे ऐसा सिविल और क्रिमिनल एक्शंस है उनसे उनके लिए सर्टेन आप कह सकते हैं इम्यूनिटी है, इन द सेंस प्रोटेक्शन है। फिर कलेक्टिव बार्गेनिंग को भी डिफाइन आपका किया गया है, जिसके तहत आप जो एम्प्लॉयज़ और एम्प्लॉयर्स हैं वो एक तरीके से बातचीत करते हैं और जो भी वर्किंग कंडीशंस है उसको डिफाइन करना। एंड ये इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट में कलेक्टिव बार्गेनिंग को रिकॉग्नाइज भी आपका किया गया है। एटीन्थ और नाइनटीन सेंचुरीज़ में भी इन चीज़ों पे चर्चा की थी, जैसे है ना लेबर लेबर के कंसिडरेशन 1918 में अहमदाबाद मिल स्ट्राइक हुई थी led by father of nation Mahatma Gandhi. उसका लीगल फ्रेमवर्क की बात करें तो अगर आ, अगर मान लो कि आ, कोई भी एम्प्लॉयर है वो मना करता है कि ये कलेक्टिव बार्गेनिंग नहीं कर सकते हैं, तो ये एक तरीके का अनफेयर लेबर प्रैक्टिस माना जाता है। यूएस और भारत लॉ में ये चीज़ है कि कलेक्टिव बार्गेनिंग अलाउ करना है, आ, वो उनका राइट है। फिर उसके बाद freedom of association, right to collective bargaining, ये फंडामेंटल वर्कर राइट्स के रूप में कंसिडर किए जाते हैं। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के कोर्ट्स में भी इस चीज़ को इंक्लूड आपका किया गया है। कमेंट सेक्शन में बताओ किस ट्रीटी के तहत इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का गठन हुआ था। सेशन को लाइक आप ज़रूर से करें अगर आप यूट्यूब में सेशन देख रहे हैं, और ऐप में अगर क्लासेस बाद में देखते हैं तो उस पर भी आपको अपने कोई क्वेरी है तो आप मैसेज कर सकते हैं। जुडिशियल सपोर्ट की बात करें तो यहाँ पे यहाँ पे ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा कि कलेक्टिव बार्गेनिंग सामाजिक न्याय और इंडस्ट्रियल लाइफ में को प्रॉपर उसको रन करने के लिए इंपॉर्टेंट है। और लीगल राइट टू स्ट्राइक की बात करें तो right to strike legally recognised है इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट के अंदर, कुछ उसमें क्लॉज हैं वो अलग चीज़ है। फिर फॉर्म्स ऑफ स्ट्राइक, कई तरीके की स्ट्राइक्स होती हैं। स्ट्राइक गो स्लो होती है, sit in work, work to the rule, है ना, तो मतलब धीरे काम करो, काम ही काम ही नहीं कर रहे हैं, है ना, या नहीं काम में आ रहे हैं, ऐसे बहुत तरीके के फॉर्म ऑफ स्ट्राइक्स होते हैं जो कि आपस में डिसाइड करके इस तरीके से किया जाता है। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की भी बात की गई है कि जो स्ट्राइक है वो एक वर्कर के पास एक इंपॉर्टेंट टूल है जिससे कि अपने राइट्स को हाईलाइट करे। बट ये भी ध्यान में रखना है कि इस चीज़ को एक मतलब बैलेंस कैसे किया जाए कि ऐसा ना हो कि जो एम्प्लॉयर है ये कोई एक प्रकार से जो वर्किंग कंडीशंस हैं या जो इंडस्ट्री है वो बहुत ज़्यादा इससे अफेक्ट हो कि बहुत ज़्यादा स्ट्राइक चल रही है, तो उसमें भी बैलेंस करने के लिए नए लॉज में प्रावधान भी है। रिस्ट्रिक्शंस ऑन स्ट्राइक है तो 1947 का जो एक्ट है वो कुछ रिस्ट्रिक्शन इंपोज करता है ऑन स्ट्राइक्स। इसमें requirement for notice, prohibition during certain conditions, conditions उसमें आपके डिफाइंड है कि किस सर्टेन कंडीशंस हैं, जैसे है ना, तो आ, क्या मान लो समझौता कब करना है, कब नोटिस देना है, नोटिस के कितने साल बाद आप स्ट्राइक कर सकते हो, हो क्या क्या प्रॉब्लम, वो सब उसमें है। फिर ट्रेड यूनियन एक्ट प्रोविज़न भी हाईलाइट किया है, तो ट्रेड यूनियन एक्ट अलाउ करता है जिसमें ऑर्डिनरी और जो मेंबर्स हैं यूनियन के, है ना, तो उनको इंक्लूड करना और जो पॉलिटिकल पर्पस के लिए सर्टेन जो फंड है वो भी जनरेट रखना, और ये भी चीज़ आपका हाईलाइट किया गया। फिर जो भी आप आपके मेंबर्स हैं यूनियन के, वो अपने they have the right to free speech, जिसमें वो अपना पॉलिटिकल एक्सप्रेशन भी कर सकते हैं अगर उनकी पॉलिटिकल ओपिनियन है है इवन कोई कैंडिडेट इलेक्शन में उसको भी वो सपोर्ट कर सकते हैं। इसके बाद ये भी आपका है कि वर्क कमेटी का गठन किया जाए जिसमें रिप्रेजेंटेशन एम्प्लॉयर और वर्कर दोनों का आपका होना चाहिए। तो ये कुछ पॉइंट्स याद रखना है क्योंकि देखो लेबर कोड पे प्रश्न आया हुआ है और इस पर हमने चर्चा भी की है, तो ये सारे पॉइंट्स अगर आपके माइंड के अंदर है, जो कि डायरेक्ट इनडायरेक्ट तरीके से लेबर कोड में भी ये सारे हाईलाइटेड हैं आपके, तो आप आंसर लिख सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं how did Haber Bosch process change the world. तो इस पर हैबर बॉश प्रोसेस के बारे में ही है। इसके माध्यम से अमोनिया प्रोडक्शन किया जा सकता है, किया जाता है। इसमें जो अमोनिया है बेसिकली वो फर्टिलाइज़र में भी काफ़ी इस्तेमाल होता है, तो नाइट्रोजन हाइड्रोजन का इस्तेमाल करके अमोनिया आपका प्रोड्यूस किया जा सकता है। तो इसमें देखो ये पूरा दिया है, तो इसमें कैटलिस्ट आयरन और रुथेनियम यूज़ किया जाता है इस रिएक्शन के लिए। ये आपका रिएक्शन मेंशन है, नाइट्रोजन हाइड्रोजन मिलकर अमोनिया बनता है। इसके कंडीशन हाई प्रेशर कंडीशन की ज़रूरत होती है। एनवायरमेंटल इम्पैक्ट है, काफ़ी कार्बन फुटप्रिंट होता है, कार्बन एमिशन की बात किया जाता है। इसमें कहा गया कि ग्रीन अमोनिया की तरफ जाए जिसमें इस प्रोसेस में जो भी एनर्जी यूज़ होती है वो सस्टेनेबल या रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी हो, ऐसा फोकस करना, ठीक है। इसके बाद पहले कई ऐसे दूसरे भी प्रोसेस है, फ्रिट्ज हैबर, कास बॉस, इन्होंने ये प्रोसेस डेवलप किया, उन्हीं के नाम पे आपका इस प्रोसेस को, ये प्रोसेस आपका है। नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं, Nile nations agree on water sharing without Egypt nod. तो ये थोड़ा सा याद रखना है, ज्योग्राफी और आईआर का टॉपिक बनता है, तो नाइल रिवर इसमें अपने आप न्यूज़ में आ जाती है, तो इसके ऊपर चाहो आप एक्स्ट्रा कुछ पढ़ना चाहो तो आप देख लो, मैंने मैप इंक्लूड कर लिया है। तो देखो नाइल रिवर है, ये यहाँ से नाइल निकलते हुए ये आपका यहाँ तक जाती है, ठीक है। तो अगर आप देखोगे तो यहाँ से ये आई थिंक लेक विक्टोरिया से होते हुए और ये नाइल रिवर होते हुए होते हुए वाइट नाइल ब्लू नाइल होते हुए आपका पूरा यहाँ तक आपका जाती है, ठीक है। मेडिटेरेनियन सी रीजन तक आपका जाती है। इधर ये रेड सी है, इधर मेडिटेरेनियन सी रीजन तक जाती है। थोड़ा डैम और ये सब आप अपने हिसाब से देख लेना, अलग अलग कौन कौन सा डैम है। तो ये कौन कौन से कंट्रीज से पास होती है ये भी ध्यान रखिए, जैसे सूडान हो गया, इजिप्ट आपका हो गया, ठीक है, तंजानिया का कुछ हिस्सा आ जाता है शायद, है ना, तंजानिया का रीजन आ जाता है। तो ये थोड़ा सा एरिया साउथ सूडान और ये भी आ जाता है। तो यहाँ पे दस देश हैं, उन्होंने एक एग्रीमेंट है कि नाइल रिवर का जो पानी है उसको कैसे यूज़ किया जाए। तो रीजनल पार्टनरशिप ऑफ टेन कंट्रीज़, उसके माध्यम से जो एग्रीमेंट है कि नाइल रिवर बेसिन, बेसिन में क्या होता है, ट्रिब्यूटरीज भी इंक्लूडेड होती हैं। तो इस, इस जो एग्रीमेंट को कोऑपरेटिव फ्रेमवर्क कहा जाता है और ये अफ्रीकन यूनियन जो है उसके द्वारा कंफर्म किया गया। साउथ सूडान ने भी इसको ज्वाइन किया है। कंट्रीज़ जिन्होंने इसको रेटिफाई किया, इथोपिया, युगांडा, रवांडा, बुरुंडी और तंजानिया, ठीक है। तो इन्हीं देशों से ये नाइल रिवर बेसिन आपकी आती भी है। इजिप्ट और सूडान है, उन्होंने डिक्लाइन किया कि वो इस एग्रीमेंट को साइन नहीं करेंगे। कांगा, कांगो ने अब्सटेन किया है और अपना रेटिफिकेशन डॉक्यूमेंट केन्या ने अभी तक नहीं दिया है। अकॉर्ड का एम क्या है कि आ, किस तरीके से नाइल जो रिवर है उसका पानी एक सभी को मिले और अच्छे तरीके से इस्तेमाल आपका किया जा सके, क्योंकि देखो वाटर रिसोर्स है इसका और इम्पोर्टेंट रिवर है, मेजर रिवर यही है उस रीजन के अंदर, तो उसका सही से इस्तेमाल हो सके, इस पर फोकस करना। टेंशन जो है इंक्रीज़ हुआ था क्योंकि इथोपिया ने एक डैम कंस्ट्रक्ट किया था, ब्लू नाइल, ठीक है। इसका एक इस डैम का नाम मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है ना, इस पर मैंने अलग से वीडियो बनाया हुआ था किसी और प्लेटफॉर्म में, अभी थोड़ा सा याद नहीं हो रहा, आई थिंक कुछ जी से नाम है क्या, एक बार देखना कमेंट सेक्शन में, बट ज़रूर से वो डैम देख लो एक बार, है ना, इथोपिया ने कौन सा डैम बनाया है, वो डैम इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे आपको कोऑपरेटिव फ्रेमवर्क याद रखना है, क्या है इसका मतलब जो अभी हमने डिस्कस किया है और कहाँ पे क्या है वो हमने अभी डिस्कस कर लिया है। तो यहाँ पे ये, ये पूरा फ्रेमवर्क इससे आप तुरंत याद कर लेना अपना। मेंस का क्वेश्चन देखते हैं, social inequality is responsible of for economic inequality, इस पर जरूर से लिखे दस नंबर पे। और मैं आपसे सभी से अनुरोध करता हूँ लाइक बटन आप लोग देखो जरूर से प्रेस करें। सेशन देखते हैं, आपको फ्री में सेशन मिल रहा है, कंटेंट अच्छा मिल रहा है, पीडीएफ अच्छा मिल रहा है, लाइक बटन आपको प्रेस करना चाहिए, ऐसा है ना, जिससे कि देखो यूट्यूब एल्गोरिदम है तो यू ऑल नो कि वो वर्क करता है। जो क्वेश्चंस जो पूछे जाते हैं उसका भी आप आंसर ज़रूर से ज़रूर प्रोवाइड करें। कंटेंट आपको मिलता रहेगा, ऐसा मेरा प्रयास है और मैं भी प्रयास कर रहा हूँ कि आपके लिए प्रीलिम्स के जो कंटेंट है उसको भी जो एम सी क्यूज़ फॉर्मेट में स्टार्ट किया जाए। एग्रीकल्चर ऑप्शनल ज़रूर से आप लोग ज्वाइन करें, अभी तक ज्वाइन नहीं किया है, इस पर सेपरेट लेक्चर यूट्यूब में भी मैं लेकर आऊँगा, थोड़ा एक्सप्लेन करूँगा।
बट आप ज्वाइन कर सकते हैं, ये है, इसमें लगभग 450 पेजेस का आपको नोट्स दिए जाएंगे और साथ में आपको वीडियो लेक्चर रहेगा, साथ में आपको doubt clearing session, revision classes भी आपकी इसके अंदर होंगी। और सारे कोर्सेज को ज्वाइन करने के लिए आपको Saurabh Pandey U P S C dot com पे जाना, ऑल कोर्सेज पे आप क्लिक करो, लैपटॉप से क्लासेस करनी है लॉगिन करो, Saurabh Pandey C S C app के माध्यम से आप फ़ोन पे अपने क्लासेस कर सकते हैं। और यहाँ पे देखो Prahar batch है, ये 21 तारीख से वीडियो मिलना स्टार्ट हो जाएंगे, तो जिन्होंने अभी तक ज्वाइन नहीं किया और वेट कर रहे हैं तो ज़रूर से ज्वाइन करें। इसमें हम टेंथ जनवरी से लेके 2024 का क्लासेस शुरू कर देंगे, सॉरी टेंथ जनवरी से 2024 से कवरेज रहेंगे और लगभग क्लासेस फर्स्ट ट्वेंटी फर्स्ट से शुरू होंगी। हिंदू newspaper का सब्जेक्ट वाइज कंपाइलेशन होगा। इसके बाद योजना, डाउन टू अर्थ योजना जैसे अभी मैंने अपलोड कर दिया, आप चाहो देख लो, जनवरी फरवरी का कर ली है, जुलाई अगस्त कंप्लीट हो चुका है। तो जनवरी से 2024 से लेकर पूरा योजना मैगजीन कवर होगी, उसकी प्रॉपर समरी टाइप होगा तो आपसे मिस नहीं होगा क्योंकि इंपॉर्टेंट है जीएस पेपर्स के लिए। और ये सब है, तो ये प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए कवरेज है, ठीक है। TEST SERIES है, दो टेस्ट हो चुके हैं, बाकी लोग अभी सो ही रहे हैं, तो आप लोग को ध्यान में रखना है कि जो लोग नहीं दे रहे हैं TEST SERIES का जो हिस्सा, तो प्लीज़ टेस्ट दें, जो लोग दे रहे हैं प्लीज़ कंटिन्यू रखें। और इसमें मैं स्टडी मटेरियल भी डाल रहा हूँ, सात सेट मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं। तो ये करंट अफेयर का प्रीलिम्स का लगभग हज़ार पेज के ऊपर कंटेंट होगा, लास्ट टू थ्री मंथ्स में आप नहीं कर पाएंगे, थोड़ा थोड़ा पढ़ते जाएंगे तो इट विल हेल्प यू। आप रिवाइज करें, आप शॉर्ट में अपना जो भी है लिख लें और अपना पढ़ाई करते रहें, तो वो चीज़ आपको थोड़ा सा अच्छा करेगी। और थर्टी टोटल टेस्ट है, इसमें स्टैटिक करंट अफेयर दोनों के प्रश्न आपको मिलेंगे, ठीक है। और एथिक्स भी आप कंप्लीट कर सकते हैं, इसके भी वीडियो अपलोडेड हैं। ऐसे कोर्स आपका चल ही रहा है, टोटल चार ऐसे मैंने अपलोड किया, टोटल हम फिफ्टी ऐसे करेंगे, ठीक है। तो इस पर भी अपना ऐसे इवेलुएट आप करा सकते हैं, वो अपलोड हो रहा है। Saurabh Pandey C S C app आप डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी क्वेश्चन मैंने आपको दिया है, इस सेशन का पीडीएफ आपको मिल जाएगा या अलग से Telegram Channel है। मिलता है नेक्स्ट सेशन में। Thank you everyone, thank you.